हाई फ्रेंड्स मैं हूँ नलिनी मलकानी नलिनी की रसोई में आपका बहुत-बहुत स्वागत है आज मैं बनाने जा रही हूँ क्रिस्पी करेला वेफर्स सब्सक्राइब और बेल आइकन का बटन दबाना नब होने क्रिस्पी करेला वेफर्स बनाने के लिए हमें किन-किन चीजों की जरूरत होगी 250 ग्राम करेला दो बड़े चमच चने का आठा दो बड़े चमच चावल का आठा देड नीबू का रस आदा छोटा चमच जवाएन एक छोटा चमच तउप अधा छोटा चमच लालमिस पाउडर नमक स्वाथ के अनुसार और तेल सबसे पहले हम करेले के वेफर्स बना देत अब इसमें नीवू का रस नमक स्वाथ के अनूसार डाल कर मिक्स कर देते हैं ताकि करेले का कड़वापन निकल जाए और 10 मिनट के लिए ढग कर रख देते हैं अब इसमें चने का आटा चावल का आटा थोड़ी सी अच्वाएं लाल मिच्ट पाउडर तो डालकर अच्छे से मिला लेते हैं अच्छे से मिक्स हो गया है अब यह प्राय होने के लिए तैयार है इसको तब तक फ्राय करना है जब तक यह गोल्डवन हो जाए और इसको मीडियूम गैस पर ही करना है जैसे यह क्रिष्पी बनें इसको गोल्डवन हो गया है अब इन्हें निकाल देते हैं इसी तरह हम तब वेफर्स को फ्राय कर देंगे यमी क्रिस्पी करेला वेफर सर्फ करने के लिए तैयार है अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें मेरे वीडियो को शेर करें और लाइक करें जल्द ही नई रेसिपी के साथ लोटूंगी तिल देन तेक वेरी गुड़ चैर अप्योंगी एप्योंगी एप्योंगी थैंक यू पर वाचिंगी रसोई